स्वागत है आप सभी का। आज हम आपके लिए शिव रुद्राष्टक स्तोत्र लेकर के आए हैं हिंदी अर्थ के साथ। रुद्राष्टक गोस्वामी तुलसीदास के द्वारा लिखा गया आठ श्लोकों का स्तोत्र है जो रामचरितमानस के उत्तर कांड में दिया गया है। यह स्तोत्र भगवान शिव को समर्पित है। तो शुरू करते हैं शिव रुद्राष्टक स्तोत्र। नमामि शमीशान निर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेहम। अर्थात हे भगवान, ईशान को मेरा प्रणाम। ऐसे भगवान जो कि निर्वाण रूप है, जो कि महान ओम के दाता हैं, जो संपूर्ण ब्रह्मांड में व्याप्त हैं, जो अपने आप को धारण किए हुए हैं, जिनके सामने गुण अवगुण का कोई महत्व नहीं, जिनका कोई विकल्प नहीं, जो निष्पक्ष हैं, जिनका आकार आकाश के समान है, जिसे मापा नहीं जा सकता, उनकी मैं उपासना करता हूँ। निराकारमोंकार मूलं तुरीयं गिराज्ञानगोतीतमीशं गिरीशं करालं महाकालकालं कृपालं गुणागार संसार पारं नतोहम। अर्थात जिनका कोई आकार नहीं, जो ओम के मूल है, जिनका कोई राज्य नहीं, जो गिरी के वासी हैं, जो कि सभी ज्ञान शब्द से परे हैं, जो कि कैलाश के स्वामी हैं, जिनका रूप भयावह है, जो कि काल के स्वामी हैं, जो उदार एवं दयालु हैं, जो गुणों का खजाना है, जो पूरे संसार के परे हैं, उनके सामने मैं नतमस्तक हूँ। तुषारादिसङ्काश गौरं गभीरं मनोभूतकोटिप्रभाश्री शरीरं स्फुरन्मौलिकलोलिनी चारुगङ्गा लसद्बालबालेन्दुकण्ठे भुजंगा। अर्थात जो कि बर्फ के समान शील है, जिनका मुख सुंदर है, जो गौर रंग के हैं, जो गहन चिंतन में है, जो सभी प्राणियों के मन में है, जिनका वैभव अपार है, जिनकी देह सुंदर है, जिनके मस्तक पर तेज है, जिनकी जटाओं में लहलहाती गंगा है, जिनके चमकते हुए मस्तक पर चांद है और जिनके कंठ पर सर्प का वास है। चलत भ्रूसुनेत्रं विशालं प्रसन्नानं नीलकण्ठं दयालं मृगाधीश चर्माम्बरं मुण्डमालं प्रियं शंकरं सर्वनाथं भजामि। अर्थात जिनके कानों में बालियां हैं, जिनकी सुंदर भौहें और बड़ी-बड़ी आंखें हैं, जिनके चेहरे पर सुख का भाव है, जिनके कंठ में विष का वास है, जो दयालु हैं, जिनके वस्त्र शेर की खाल है, जिनके गले में मुंड की माला है, ऐसे प्रिय शंकर पूरे संसार के नाथ हैं, उनको मैं पूजता हूँ। प्रचंडम प्रकृष्टम प्रगल्भम परेशम अखंडम अजम भानुकोटि प्रकाशम त्रयः शूल निर्मूलनं शूलपाणिं भजेऽहं भवानीपतिं भावगम्यम। अर्थात जो भयंकर है, जो परिपक्व साहसी हैं, जो श्रेष्ठ हैं, अखंड हैं, जो अजन्मे हैं, जो सहस्त्र सूर्य के समान प्रकाशवान हैं, जिनके पास त्रिशूल है, जिनका कोई मूल नहीं है, जिनमें किसी भी मूल का नाश करने की शक्ति है, ऐसे त्रिशूलधारी माँ भगवती के पति जो प्रेम से जीते जा सकते हैं, उन्हें मैं वंदन करता हूँ। कलातीत कल्याण कल्पांतकारी सदा सज्जनानंदाता पुरारी चिदानंद संदोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी। अर्थात जो काल के बंधे नहीं हैं, जो कल्याणकारी हैं, जो विनाशक भी हैं, जो हमेशा आशीर्वाद देते हैं और धर्म का साथ देते हैं, जो अधर्मी का नाश करते हैं, जो चित्त का आनंद है, जो जुनून है, जो मुझसे खुश रहे, ऐसे भगवान जो कामदेव नाशी हैं, उन्हें मेरा प्रणाम। न यावत् उमानाथ पादा रविन्दं भजन्ति लोके परे वा नराणां न तावत् सुखं शान्ति सन्तापनाशं प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवास।
निवासम। अर्थात जो यथावत नहीं है, ऐसे उमापति के चरणों में कमल वंदन करता है। ऐसे भगवान को पूरे लोक के नर नारी पूजते हैं, जो सुख हैं, शांति है, जो सारे दुखों का नाश करते हैं, जो सभी जीवों में वास करते हैं। न जानामि योगं जपं नैव पूजां न तोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं जरा जन्म दुःखोगतात्मे मानं प्रभो पाहि आपन्नमामि शंभो। अर्थात मैं कुछ नहीं जानता, न योग न ध्यान है, देव के सामने मेरा मस्तक झुकता है। सभी संसारिक कष्टों दुख दर्द से मेरी रक्षा करें, मेरी बुढ़ापे की कष्टों से रक्षा करें। मैं सदा ऐसे शिव शंभू को प्रणाम करता हूँ। रुद्राष्टकम इदं प्रोक्तम विप्रेण हर्तोषये ये पठन्ति नरा भक्तया तेषां शंभु प्रसीदति। अर्थात इस रुद्राष्टक को जो सच्चे भाव से पढ़ता है, शंभुनाथ उसकी सुनते हैं और आशीर्वाद देते हैं। इति श्री तुलसीदास कृतम श्री रुद्राष्टकम संपूर्णम। अर्थात महाकवि तुलसीदास जी का रुद्राष्टक अब संपूर्ण होता है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो इसे अपने मित्रों के साथ शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।